पुश्पा 2 का टीजर आग बदलने आ रहा है। ये अपने चरित्र को एक नए चरित्र के रूप में पेश करते हैं जो समाज की धारा प्रवाह के खिलाफ खड़ा है। पुश्पा 2 की कहानी भी उतनी ही दिलचस्प है जितनी की पहली फिल्म की थी। फिल्म में कई अलग-अलग किरदार होंगे जो दर्शकों को मनोरंजन और सोचने का मौका देंगे। पुश्पा 2 का टीजर न केवल फिल्म के बारे में संदेश देता है, बलकि यह भी स्पष्ट करता है कि यह एक महत्वपून फिल्म है जो दर्शकों को उत्तेजित करने के लिए तैयार है। फिल्म के गाने और बैक अग्राउंड म्यूजिक भी ध्यान में रखा गया है, जो दर्शकों को और भी जुड़े रहने में मदद करता है। फुष्पा 2 ने अपने टीजर के माध्यम से बॉलिवुड को चुनौती दी है और दर्शकों को अपनी उत्सुकता बढ़ाने का काम किया है। इसलिए पुष्पा 2 के रिलीज का इंतजार हो रहा है और दर्शकों की उमीदें उन्नती की ओर बढ़ रही है। इस सिनेमा के जरिये दर्शकों को नए और अद्वितिय अनुभव की गारंटी है जो उन्हें याव रहेगा। इस फिल्म का रिलीज इंतजार में हर कोई है और यह निश्चित रूप से बॉलिवुड की फिल्म उद्द्योग में एक नया मील का पत्थर सावित होगा। पुषपा 2 के टीजर ने उक बड़े परिवर्तन का निर्मान किया है फिल्म उद्द्योग में। इसे देख कर लगता है कि सिनेमा घरों में फिर से चमकाएगी। इस फिल्म की कथा अभिनय और सब्बाद ने दर्शकों का ध्यान खींचा है और उन्हें बांध कर रखता है। इसलिए इस फिल्म का रिलीज होने का इंतिजार सभी के लिए है। अब कुछ मुख्य बातों पे ध्यान देते हैं पुश्पा का नाम सुनते ही आज लोग खुद को उस फिल्म का सबसे बड़ा फैन साबित करने के लिए दौड लगाने लगते हैं। और हैरानी की बात ये है कि उनमें से ज्यादा तर उनमें वे लोग शामिल हैं जिन्होंने फिल्म की रिलीज के समय इसे पूरी तरह से बकवास खोशित कर दिया था। शायद यह भारतिय सिनेमा के इतिहास में अब तक की सबसे बड़ी किल्म हैं। वह पहले ही अपना सबसे बड़ा काम कर चुकी है। जो लोग 2021 में उंगली उठा रहे थे। वे अब 2024 में पुषपा 2 के टीजर की तलाश कर रहे हैं। उन्होंने कहा, पुष पर आज फूल नहीं आग है। टीजर में अलू अर्जुन की एंट्री पूरे भारतिय सिनेमा की बराबरी है। अलू अर्जुन के अलावा भारतिय सिनेमा के किसी अन्य अभिनेता को चुने, जो इस तरह के लुक में बदलने के बाद ट्रोल नहीं होगा, साड़ी में अभिनेता आधी. लोग उसका मजाक उड़ाते हैं और एक ही साड़ी के साथ पूरी दुनिया के सामने लीड एक्टर का खुलासा करने के लिए देवताओं की आवश्चक्ता होती है. हम मिलेंगे अगले वीडियो पे आपको क्या लगता है? कमेंट में जरूर बताए धन्यवाद.